Hey guys, this is Diksha Juhi, welcome to my channel Easy To Learn. Guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे organisation and affinities of Holocephali, means guys Holocephali के संगठन और समानताओं के बारे में। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले हम होलोसेफेली के जनरल कैरेक्टर को देख लेते हैं। Holocephali is very small ancient group of highly specialized marine fishes. Means guys Holocephali जो है वो अति विशिष्ट समुद्री मछलियों का एक बहुत ही छोटा और प्राचीन समूह है। It comprises of rat-tailed fishes. They appeared first in the lower Jurassic period and at present they are presented by a few marine genera only. Guys इनमें rat-tailed fishes शामिल हैं। इन्हें गाइज सबसे पहले लोअर जुरासिक पीरियड में देखा गया था, पर अब वर्तमान में केवल कुछ ही समुद्री प्रजातियों द्वारा अब इस समूह का प्रतिनिधित्व किया जा रहा है। It includes only cartilaginous fishes having fleshy opercular covering of the gills. Guys इसमें केवल कार्टिलेजिनस फिशेस ही शामिल हैं जिनमें गलफड़ों पर मांसल कवरिंग होती है। तो चलिए गाइज कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। Chimaera and Edestus E T C. Next guys अब हम देखते हैं general organisation of Holocephali, means guys Holocephali के संगठन के बारे में। Body aperture is shark-like, but the head is large and compressed, having a small mouth. Guys इनके शरीर का आकार शार्क के जैसा होता है, लेकिन सिर जो है वो बड़ा होता है और संकुचित होता है, जिसके आगे छोटा सा मुंह बना होता है। Operculum is formed by a fold of skin to cover the gill slits so that a single branchial aperture is found. Means guys gill slits को ढकने के लिए त्वचा की एक तह द्वारा अपरकुलम का निर्माण किया जाता है ताकि एक एकल शाखा छिद्र पाया जा सके। Two dorsal fins are present, means guys दो पृष्ठीय पंख मौजूद होते हैं। Sexes are separate and sexual dimorphism well marked. Females are larger than males. Means guys लिंग जो होता है वो अलग-अलग होता है और सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मीन्स गाइस यौन द्विरूपता अच्छी तरह से चिन्हित की जा सकती है। इनमें मादाएं जो होती हैं वो नर से बड़ी होती हैं। The mouth is bounded by three lips like folds and equipped with the tooth plates having irregular surface and sharp cutting edge. Guys इनका जो मुंह होता है वो तीन होंठ जैसी सिलवटों से घिरा हुआ होता है और दांतों की प्लेटें इनमें लगी हुई होती हैं जिसमें अनियमित रूप से और तेज काटने वाले किनारे होते हैं। The true stomach is altogether absent and the intestine has a well developed spiral valve. Means guys इनमें ट्रू स्टमक पूरी तरह से अनुपस्थित होता है तथा आंत में एक अच्छी तरह से विकसित स्पाइरल वॉल्व होती है।
Cerebrum is small, medulla oblongata is produced laterally into restiform bodies. Guys जो सेरेब्रम होता है वो बहुत ही छोटा होता है और मेडुला ऑब्लोंगेटा जो होता है वो पार्श्व रूप से रेस्टिफॉर्म बॉडी में निर्मित होता है। Holocephalians eyes are large in relation to the body size, presumably as an adaptation to their total dark habitat in the deep sea. Guys अगर हम होलोसेफेलियंस के शरीर की अपेक्षा आँखों को देखें तो इनकी आँखें काफ़ी बड़ी होती हैं। ऐसा उनके गहरे समुद्र में रहने वाले आवासीय अनुकूलन के लिए होता है ताकि वो सही तरह से गहरे समुद्र में रह सके। नेक्स्ट गाइज अब हम बात करेंगे Affinities of Holocephali के बारे में, मीन्स गाइज होलोसेफेली की समानताओं के बारे में। Holocephali occupies a position in between the cartilaginous and bony fishes and have conserved certain of the primitive characteristics from their so-called placoderm ancestors. Guys Holocephali cartilaginous और बोनी फिशेस के बीच एक स्थान रखता है और अपने तथाकथित प्लेकोडर्म पूर्वजों से भी कुछ आदिम विशेषताओं को भी संरक्षित किए हुए है। They show resemblance with the elasmobranches on one hand and teleosts on the others. Means guys ये एक तरफ तो इलास्मोब्रांच के साथ समानता दिखाते हैं और दूसरी तरफ टेलिस्ट्स के साथ। Holocephalians show both the characters of Paleozoic elasmobranches as well as those of modern living sharks. Guys जो होलोसेफेलियंस होते हैं उनमें पुरापाषाण काल वाले इलास्मोब्रांच के साथ साथ आधुनिक जीवित शार्क की भी समानताएं दिखाई देती हैं। They resemblance with Dipnoi means guys ये डायपनोई के साथ भी समानताएं दिखाते हैं। Holocephalians show close relationship with some placoderms like Rhamphodopsis and Cinderella. Means guys Holocephali जो है वो कुछ प्लेकोडर्म जैसे कि रैम्फोडोप्सिस और सिंड्रेला के साथ भी घनिष्ठ संबंधता दिखाते हैं। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। गाइज अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.